मन्से यानि की महराष्ट नौनिर्मार्ट सेना के मुख्या रास ठाक्रे ने एक बार फिर से प्रधानमंती नरेंद्र मोदी के खिलाफ कटा आक्षवाला लहजा अपनाया है और फिर से उन्हें निशाने पर लिया है बता दें आपको कि रास ठाक्रे ने प्यम मोदी को लेकर एक कार्टून पोस्ट किया है फेस्बुक पर इस सोटो में प्यम मोदी को अंडर वर्ल डाउन दाउद इब्राहिम साल 2019 की तरफ खीशता हुआ दिखाई दे रहा है बताते चलें आपको इस फोटो को अब तक लगभग चार हजार लोग अपनी फेस्बुक वॉल पर शियर कर चुके हैं वैसे आपको बताते चले कि ऐसा पहली बार नहीं है जब राज ठाकरे ने ऐसा किया है पियम मोदी के खिलाफ गरतलबे फेस्बुक पेज की शिरुवात करते वे राज ठाकरे ने एक वीडियो जारी किया था जिसमें नोंने संस्री खेस खुलासा करते वे कहा था कि आगामी चुनाओ यानि कि लोकसभा चुनाओ 2019 को लेकर तंज कसा गया है राज का इशारा इस तरफ है कि पियम मोदी दाउत के मुद्दे को आगामी आम चुनाओं में भुना सकते हैं जानकारी देदे आपको कि राज ठाकरे हमेशा ही अपने बेतुके बयानों और अपने पोस्ट के जरिये चर्चाओं में बने रहते हैं SPN 9 न्यूजरूम की रिपोर्ट